वो एक कंपनी में नौकर बनने के लिए एक साल, दो साल, तीन साल, चार साल तक क्या कर रहा है, प्रिपरेशन तो कर रहा है, कमाल की बात है, बट वो ये नहीं देख रहा कि एक कंपनी में कर रहा हूं मैं और यहां तो ऐसी ऐसी पचास है। तो दोस्तों शुरू करते हैं। आज मैं बात करने वाला हूं share market में काम करने वाले लोगों को। बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो बोलते हैं कि भाई ये ना जुआ है। तो मैं बताना चाहूंगा दुनिया में जहां पे भी share market में काम किया जाता है, अगर वो जुआ है तो भाई हम तो जुआरी ही सही, सिंपल सी बात आती है, क्योंकि जुआरी उन लोगों के लिए हैं हम लोग जो लोग इस फंडामेंटल कॉन्सेप्ट को नहीं जानते। मैं यहाँ पे कुछ बातें आपको एक्सप्लेन करूंगा और ये वीडियो मैं बहुत ही छोटी रखने की कोशिश करूंगा ताकि आप इस कॉन्सेप्ट को बहुत ईजी समझ जाएं। देखो, share market वो जगह काउंट होती है जिस जगह पर अमीर लोग अपना पैसा लगाते हैं और पैसा कमाते हैं, और गरीब लोग उस जगह से जहां पे जो वो कंपनी रजिस्टर्ड है ना, उन कंपनीज के अंदर कह सकते हो काम करते हैं। दूसरी चीज आ जाती है, उन कंपनीज के प्रोडक्ट को यूज करते हैं और कहते हैं कि share market में जो पैसा लगाता है वो इंसान तो जुआरी होता है। तो भाई कुछ कॉन्सेप्ट समझ लेता है जरा, बड़ा मजे वाली चीज आती है। कैसे? जब मैंने ये चीजें समझी ना तो मुझे बड़ा अजीब लगा कि यार क्या कुछ ऐसा हो सकता है। सोचो, अभी की बात करें, आपने डिग्री कंप्लीट की, आप कहते हो मैंने इंजीनियर बनना है, मुझे डॉक्टर बनना है या मुझे कुछ भी बनना है। देन आपको ये बात ध्यान रखनी है कि आप एक पर्टिकुलर फील्ड में ही काम कर सकते हो जिस फील्ड में आप काम कर रहे हो। बट अगर आपको लगता है कि भाई मैं जिस फील्ड में काम कर रहा हूं उस फील्ड में काम करने के साथ साथ मेरा दिमाग जो है दूसरे फील्ड में भी चलता है, मुझे पता लगा कि भाई कौन सी कंपनी अच्छा रन कर सकती है, मुझे पता लगा कि किस तरीके से काम किया जाता है, मुझे पता लगा कि किन किन कंपनीज के अंदर पैसा लगाने से प्रॉफिट बन सकता है, बिकॉज मैं उन कंपनीज के प्रोडक्ट को यूज करता हूं, तो उस कंडीशन में मैं क्या कर सकता हूं, मैं वहां पर share market की मदद ले सकता हूं। अब यहाँ पर काफी सारे लोग जो है ना, लाइक बंधा हुआ है कुछ ऐसा कि 90%, 99% लोग कहते हैं कि share market जुआ है, बट कमाल की बात है वो उन्हीं चीजों के प्रोडक्ट को यूज करता है जो वो कंपनीज क्रिएट करती है, वो उन्हीं कार्स को यूज करता है जो share market में लिस्टेड है जिनकी कंपनीज, कॉमन सी बात है। और वो 1% लोग जो हैं वो लोग चाहते भी नहीं है कि आपको ये फंडामेंटल कॉन्सेप्ट पता लगे। यही कारण है कि share market के बारे में किसी भी कॉलेज या डिग्री में ढंग से बताया नहीं जाता। हमारे यहाँ पे बच्चों को इकोनॉमिक्स भी सिखाई जाती है ना, वो ऐसी सिखाई जाती है कि बेटा नौकरी करनी है और टैक्स पे करना है, और उनको पहले से बताया जाता है कि टैक्स पे करना ना बहुत ही अच्छा बात है, देश की ग्रोथ की बात है। और कमाल की बात ये आती है जो ये 1% लोग होते हैं, हो सकता है टैक्स भी पे ना करते हो, क्यों ना करते हो, क्योंकि ये बिजनेस के अंदर काम कर रहे होते हैं। आम जनता को हमेशा से share market के बारे में जुआ ही बताया जाता है और गवर्नमेंट भी यही चीज चाहती है। इस बात को ध्यान रखो। कोई भी चीज <coughs> कोई भी चीज ऐसी जिसके अंदर पैसा बनता है और गवर्नमेंट को पता है, तो गवर्नमेंट क्या चाहती है कि वहां पर एक पर्टिकुलर अमाउंट तक के लोग ही इन्वॉल्वमेंट रखें। ज्यादा इन्वॉल्वमेंट रखेंगे तो भाई वो 99% लोगों में से बहुत सारे लोग उस वन परसेंट की जगह टू परसेंट, थ्री परसेंट में काउंट होने चालू हो जाएंगे। तो मैं कुछ एग्जाम्पल लेके समझाता हूँ। मैं एग्जाम्पल लेके चलता हूँ X Y Z company. X Y Z company क्यों, चलो मैं किसी एक पर्टिकुलर कंपनी का नाम ले लेता हूँ, मैं H D F C bank का काम का बात कर लेता हूँ। चलो ये प्राइवेट है, मैं क्या करता हूँ, मैं ना सरकारी वाले की बात कर लेता हूँ, हम एस बी आई की बात कर लेते हैं, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की बात कर लेते हैं। यहाँ पर कुछ कॉन्सेप्ट समझना। कॉन्सेप्ट ये है कि मुझे हंसी आने वाली बात होती है, बड़ा अजीब लगता है सोचकर कि हमारे देश में फाइनेंशियल एजुकेशन को लेकर काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम्स क्रिएट होती है। क्यों क्रिएट होती है? क्योंकि हमें फाइनेंशियल एजुकेशन कभी दी नहीं जाती और हमारे पेरेंट्स को जितनी नॉलेज होती है बेचारे हमें देने की कोशिश करते हैं, और जैसे ही आसपास के लोग होते हैं वही इंपैक्ट हमारे पे आता है। सोचो चार गधे खड़े हैं, ठीक, और आप एक घोड़े हो और आप यहाँ पे आके खड़े हो जाते हो ना, तो चार गधों के बीच में जब आप खड़े होंगे ना, तो चारों गधे बोलेंगे बेटा तू भी गधा, तू भी गधा, तू भी गधा और तू भी गधा। उस कंडीशन में आप खुद पे शक करने लग जाओगे, कहीं मैं कहीं खुद गधा तो नहीं हूं। ये चीज होती होती है। आप चार ऐसे लोगों के बीच में खड़े हो जाओ जहां पर बोला जाए नेगेटिव बातें, आप नेगेटिव हो जाओगे। चार लोगों के बीच में बोला जाए पॉजिटिव बातें, आप पॉजिटिव हो जाओगे। ये फंडामेंटल कॉन्सेप्ट है। अब इस कॉन्सेप्ट को share market पे कैसे इंप्लीमेंट कर सकते हैं उसको समझो। share market में जो काम करने वाले लोग होते हैं, पहली कॉन्सेप्ट ये समझो उनका माइंडसेट कैसा होता है। मैं अपनी बात करूं, मैं अपने माइंडसेट की बात करता हूं। अगर मैं भी सोचता कि मुझे एसबीआई के अंदर नौकरी करनी है, नौकरी करने की बात की जाए तो आपको पता है कि एसबीआई सरकारी है। पहली बात कंफर्म हो गई कि सिक्सटी ईयर्स तक जब मैं बुजुर्ग हो जाऊंगा, सीनियर सिटीजनशिप में आ जाऊंगा, तब तक मेरी कंपनी जो है ना, जिस कंपनी में मैं काम कर रहा हूं वो कंपनी चलने वाली है। मुझे तो हंसी इस बात से आती है, वो इंसान भी share market को जुआ बोलता है जो एक ऐसी एक्स वाई जेड कंपनी में बात करता है, काम करता है, जो कंपनी ना तो share market में लिस्टेड है, ना ही वो उस शहर से ज्यादा कहीं पे पहुंच बना पाई है, केवल उसी शहर में काम करती है और वो बंदा उस कंपनी में काम करता है और वो share market वाले बंदों को बोलता है बेटा ये तो जुआ है, आओ भाई आपको ही पहले दिखाता हूं। अब एसबीआई वालों की बात की जाए, मान लीजिए आपने बोला मैं एसबीआई में सिलेक्शन चाहता हूं, आपने गवर्नमेंट एग्जाम दिया और एग्जाम देने के बाद सबको पता है गवर्नमेंट एग्जाम में कितने कॉम्पिटिशन है वगैरह वगैरह, तालियां, आप सिलेक्ट हो गए। अब क्या, अब आ जाओ गेम सिखाता हूं। सोचने का तरीका है, काफी लोग कहेंगे कि सिक्सटी का भाई मैं तो सिक्सटी तक सेफ एंड सिक्योर लाइफ जीना चाहता हूं, भाई अगले दिन की लाइफ का नहीं पता, आप सिक्सटी प्लस जाने की बातें कर रहे हो, कॉन्ग्रेचुलेशन, आपके अंदर इतनी मोटिवेशन तो है, अच्छी बात है। अब एसबीआई की बात करते हैं। एसबीआई में मान लीजिए सिलेक्शन हो जाता है और पहला सिलेक्शन ही आपका मान लीजिए बैंक मैनेजर बन जाते हो, ठीक है, आप बैंक मैनेजर बन जाते हो। अब बैंक मैनेजर का मेन मोटिव क्या होगा? कोई भी कंपनी के अंदर कोई एम्प्लॉय जो काम करता है, पहली बात तो ये एम्प्लॉय है और इनकी एक सैलरी होगी, एक्स वाई जेड कुछ भी हो सकती है, पचास हजार, एक लाख, दो लाख, पांच लाख, दस लाख, कितनी रख लो मेरे हिसाब से, मैं उसको कुछ नहीं बोलूंगा, बट मैं कुछ कॉन्सेप्ट समझाना चाहता हूं जो एक आम आदमी को समझना बहुत ज्यादा जरूरी हो जाएगा अगर वो share market को अपना फ्यूचर बनाने की सोच रहा है। और नहीं सोच रहा है ना तो भाई यही वीडियो बंद कर दो, कोई मतलब नहीं आता, क्योंकि फालतू की चीजें फालतू के लोगों को समझाने का मेरा कोई इंटरेस्ट नहीं है। मैं भी चाहूंगा कि अगर सौ लोग इस वीडियो को देख रहे हैं ना, केवल दो लोगों को ये कॉन्सेप्ट समझ में आए, क्योंकि मैं दो को ही समझाना चाहता हूं और को समझाना भी नहीं चाहता। कैसे? अब एसबीआई में जो इंसान काम कर रहा है, जो बैंक मैनेजर बनके नौकरी ली है उसने, उसको कुछ चीजें कंफर्म है। देखो कंफर्म क्या है उसको, उसको ये कंफर्म है कि मेरा जो एसबीआई है ना वो सिक्सटी ईयर तक चलेगा।
वो दिल से चाहेगा कि ये कंपनी कभी भी बंद ना हो। वो दिल से चाहेगा कि मेरी कंपनी ग्रो करे और दुनिया में फैले, लाइक ग्रो करती रहे, बहुत अच्छे तरीके से ग्रो करे, और वो दिन रात इसी चीज के लिए मेहनत भी करेगा, इस बात को ध्यान रखना। वो दिल से चाहेगा कि मेरी कंपनी के जो शेयर्स है ना वो ऊपर की तरफ ही ग्रो करे, वो कभी नहीं चाहेगा मेरी कंपनी के share नीचे गिर जाए। वो ये भी चाहेगा कि भाई जितनी भी चीजें, जो भी पैसा है, जो भी चीजें की जा रही है, लाइक मुझे पैसा तभी तो मिलेगा जब मेरी कंपनी चलेगी, तो वो किसी भी एंगल में अपनी कंपनी जो कि एसबीआई है, जो कि सरकारी है, इस वजह से उसको ज्वाइन किया उसने, बहुत अच्छा, वो कभी नहीं चाहेगा कि इस कंपनी के अंदर कुछ भी बुरा हो। ठीक है, अब बात आ जाती है एक दूसरे इंसान की। दूसरा इंसान मान लीजिए मैं नाम रख देता हूं रवि। ये इंसान है जो कभी लाइक किसी का एग्जाम नहीं दिया इसने, ना ये कभी देना चाहता, क्योंकि उसके कुछ फंडामेंटल कॉन्सेप्ट क्लियर हो गए। जो बैंक मैनेजर है उसके ऊपर कुछ रेस्ट्रिक्शन लग गए। क्या रेस्ट्रिक्शन लग गए? रेस्ट्रिक्शन ये कि भाई देखो, पहली चीज आप trading नहीं कर सकते, ठीक है, trading नहीं कर सकते तो मतलब कि आप चुपचाप नौकरी कर रहे हो, नौकरी करते रहो। और अगर मैं बोलता हूं कि दिन में लाइक आपको जो भी काम करना है कीजिए, रात को भी आपको काम दिया जाता है। बैंक मैनेजर बहुत मेहनत करते हैं, बात ध्यान रखना, हमें लगता है कि मैनेजर मेहनत नहीं करते, बहुत मेहनत करते हैं। उनका मेन मोटिव क्या रहता है? कंपनी को ग्रो कराना। चलो जी, पर कमाल की बात यह है कि ये जो बैंक मैनेजर है, इस बैंक मैनेजर की मैं बात करूं, बहुत सारे, मैं खुद अपने वाले की बात करूं, उनकी बात करूं, उनको भी कोई फाइनेंशियल नॉलेज जरूर है, वो लोगों के पैसे को देखते जरूर है, बट वो अपने खुद के फाइनेंशियल नॉलेज की बात करें कि भाई एसबीआई के कंपनी के share का प्राइस क्या चल रहा है, उनको नहीं पता। मैं यहाँ किसी की बुराई नहीं कर रहा हूं, मैं केवल एक फंडामेंटल लॉजिक समझाने की बातें कर रहा हूं। जब वो तैयारी कर रहे थे एसबीआई की, ठीक है, जब वो एसबीआई की तैयारी कर रहे थे तब उन्होंने कभी जिंदगी में कोई share खरीदने की कोशिश नहीं की, ठीक है। उनकी बात की जाए कि भाई वो क्या कर सकते थे इन फ्यूचर, कौन-कौन सी कंपनी में काम कर सकते हैं, उनको केवल एक ही मोटिव था, मुझे एसबीआई में नौकरी चाहिए, मतलब मुझे यहाँ पे नौकर बनना है, दैट्स इट, बात खत्म। तो उनका एक ही मोटिव था। उनको ये नहीं पता कि एसबीआई से ऊपर कौन सी कंपनी है, नीचे कौन सी कंपनी है, उनको तो एक ही चीज चाहिए थी। तो यहाँ पे कुछ चीजें निकल के आती है, जो दूसरा इंसान है ना, उसके जीतने की प्रोबेबिलिटी और इन सर के जीतने की प्रोबेबिलिटी। अब ये कहते हैं कि भाई share market बुरा है, share market जुआ है, बट कमाल की बात यह है कि share market में इनकी जो बैंक है वो भी लिस्टेड है, और ये चाहते हैं कि share market में तीन चीजें होती है, मैंने बताया था आपको। पहली चीज मार्केट ऊपर जाएगी, दूसरी चीज मार्केट साइडवेज हो जाएगी, तीसरी चीज मार्केट डाउन जाएगी। तीन कंडीशन होती है। इस वाली कंडीशन की बात करें तो इस वाली कंडीशन में कौन सपोर्ट कर रहा है? जो बैंक मैनेजर है वो क्या चाहते हैं कि कंपनी ऊपर की तरफ जाए, उनका एक ही मोटिव है, ठीक। अगर कंपनी साइडवेज हो गई, लाइक कंपनी के share में कोई ग्रोथ नहीं हो रही, अभी आप देखोगे ना एचडीएफसी बैंक की बात करूं तो एचडीएफसी बैंक ने तीन साल में लाइक एक परसेंट का भी रिटर्न काउंट नहीं किया था ढंग से, ठीक है, क्यों? share पूरा साइडवेज खड़ा रहा था। तो आप समझ सकते हो। तीसरी कंडीशन, अगर कंपनी नीचे की तरफ गिरना चालू हो जाती है तो एक बात ध्यान रखना, बैंक मैनेजर की प्रॉब्लम हो जाएगी और बैंक मैनेजर को खुद की सैलरी के लिए भी प्रॉब्लम क्रिएट हो सकती है, ये बात वो भी जानते हैं। अब अगर मैंने किसी के share बाय किए, ठीक है, किसी इंसान ने share बाय किए, share बाय करने पर क्या होगा, लाइक उसने यहाँ पे बाय किया, तो अब क्या है, जो हमारे लाइक मैनेजर साहब है ना, वो भी इस इंसान के पैसे को, जो इस इंसान ने पैसा share market में लगाया है ना, इस इंसान के पैसे को ग्रोथ करवाने में मदद कर रहे हैं ढंग से अगर आप देखो, क्योंकि वो भी तो यही चाहते हैं ना कि उस कंपनी का प्राइस ऊपर जाए, और इस इंसान ने अगर उस कंपनी के share को बाय किया है तो वो भी यही चाहता है। तो मुझे एक बात बताओ, ढंग से सोचकर बताओ, क्या इन दोनों लोगों में कोई डिफरेंस निकला? दोनों के दोनों एक ही चीज तो चाहते हैं ना कि कंपनी ऊपर की तरफ जाए, तो कैसे ये जुआ हुआ, मुझे ये चीज समझा दो। चलो जी, अब दूसरी बात आती है, अगर मैं आपको बोलूं कि share market में ये भी चीज होती है कि आपने अगर ट्रेड डाली है, जैसे मैंने नॉर्मली इक्विटी मार्केट में ट्रेड डाली, इक्विटी में मेरे जीतने के चांस है थर्टी थ्री परसेंट कि मार्केट ऊपर जाएगी तभी मुझे प्रॉफिट होगा, और मार्केट साइडवेज हो गई तो मुझे कोई प्रॉफिट नहीं होगा, और मार्केट नीचे गिर गई मतलब वो जो कंपनी है नीचे गिर गई तो भी मुझे कोई प्रॉफिट नहीं होगा। अब क्या है, जो बैंक मैनेजर है ना, वो तो तभी प्रॉफिटेबल होंगे, उनकी तो एक ही इच्छा होगी प्राइस ऊपर जाए। अगर मार्केट साइडवेज हो गई ना, तीन साल तक साइडवेज हो गई, तो ये जो बैंक मैनेजर है ना, इनको ना लोगों से पैसा लेना भारी हो जाएगा कि हमारी कंपनी के अंदर इन्वेस्टमेंट कर लो या फिर हमारी एफडी करा दो ताकि हम काम कर पाए। एचडीएफसी बैंक के साथ में यही प्रॉब्लम होती है। कोई बोले एचडीएफसी बैंक के अंदर पैसा लगा दो, तो एचडीएफसी बैंक को देखकर लोग क्या कहेंगे, यार तीन साल में आपने एक परसेंट का रिटर्न दिया और हर साल का इन्फ्लेशन होता है सेवन परसेंट, तो आप सोचो कि ट्वेंटी वन परसेंट का तो उनको खुल्लम खुल्ला लॉस हो गया ना तीन साल के अंदर अंदर। अब अगर ये साइडवेज हो गया ना तो इनको भी प्रॉब्लम होगा, ये भी नहीं चाहेंगे कि प्राइस साइडवेज हो जाए, ठीक, ये भी नहीं चाहेंगे कि प्राइस नीचे गिर जाए कंपनी का। तो ये एक्चुअल में इस इंसान के द्वारा खरीदे गए शेयर्स की वैल्यू को ऊपर बढ़ाने के लिए दिन रात काम कर रहे हैं। अब अगर आप बैंक मैनेजर को अभी बोलोगे कि वो जुआरी है, कैसा लगेगा? अगर आप इस इंसान को बोलोगे कि ये जुआरी है share market में काम करने वाला, और कमाल की बात है इस इंसान के लिए एक्चुअल में बैंक मैनेजर साहब काम कर रहे हैं, है ना कमाल की बात। बैंक मैनेजर साहब की बात करें, उनकी सैलरी फिक्स है, उनको पता है कि मेरी salary maximum extreme to extreme कितनी जा सकती है, उनको ये भी पता है। उनको ये भी पता है कि मेरी कोई पेंशन नहीं है तो मुझे पहले ही सेटिंग करके चलना पड़ेगा अपने बुढ़ापे के लिए। बट बात की जाए इस इंसान की, तो इस इंसान ने अगर एक अमाउंट यहाँ पे लगाई है तो यहाँ पे कोई money का, पैसे का कोई नंबर कैलकुलेट नहीं कर सकते। मतलब कॉमन सी बात है, जितना लगाओगे उतना पाओगे, रूल ये चीज आती है। अब कोई कहे मैं तो एक share खरीद के बैठूँगा, वो अलग बात हो जाती है, बच्चों वाली बातें नहीं कर रहे हैं, बट यहाँ प्रोफेशनल बातें कर रहे हैं। तो ये कॉन्सेप्ट आप समझिए कि ये इंसान ज्यादा प्रॉफिटेबल काउंट होगा या ये ये इंसान पूरे टाइम काम करेगा। <coughs> सॉरी दोस्तों, ये इंसान पूरे टाइम काम करेंगे इनके लिए, ठीक है, और ये इंसान काम नहीं करेंगे क्योंकि इनके पैसे काम कर रहे हैं share market में। नेक्स्ट स्टेप की बात करते हैं। अगर मैं आपको बोलूं कि मैं एसबीआई के अंदर बेसिकली देखता हूं, मुझे एसबीआई पसंद है क्योंकि मैंने ना जिंदगी में पहला share ना एसबीआई खरीदा था। मुझे एसबीआई इसलिए बहुत पसंद आता है, मेरे मुंह पर हमेशा एसबीआई इसलिए आता है, और कोई एसबीआई से मेरा कोई बड़ा प्यार नहीं है, बट ये रीजन है। मान लो एसबीआई है, एसबीआई का share मान लीजिए अभी मेरा सात सौ रुपये का चल रहा है, क्या क्या हो सकता है? प्राइस या तो ऊपर की तरफ जाएगा प्राइस साइडवेज हो जाएगा, प्राइस नीचे गिर जाएगा, ठीक। अगर ऊपर की तरफ गया तो जो बैंक मैनेजर साहब है वो बहुत खुश होंगे, वो तो चाहते ही हैं, बहुत खुशी होगी पहली कंडीशन में, इनकी बहुत खुशी होगी। दूसरी कंडीशन में साइडवेज हो गया तो इनको दुख होगा कि भाई मेरा share का प्राइस तो साइडवेज बढ़ा रहा, नीचे गिर गया तो इनको दुख होगा, अरे हमारी बैंक तो बर्बाद होती जा रही है। पीएनबी के साथ हुआ भी देखा होगा आपने। बट अगर मैं बोलूं कि भाई जो हम यहाँ पे काम कर रहे हैं और मैं मैनेजर साहब के साथ में पक्ष में खड़ा रहा हूँ कि कंपनी ऊपर जानी चाहिए वगैरह वगैरह, मैंने क्या किया, मैंने सिर्फ 650 की पीई को सेल किया और इससे नीचे की लाइक कह सकते हो 630 की पीई को मैंने बाय किया। अब देखो क्या हुआ, अब क्या होगा अगर प्राइस मेरा, ध्यान से समझना ये चीजें बहुत छोटी-छोटी होती है बट काफी इंपॉर्टेंट हो जाती है। अगर प्राइस मेरा 650 के ऊपर रहता है तो भाई मैं जीत जाऊंगा। मैंने जो बोला, मैंने बोला कि प्राइस ना 700 चल रहा है, मेरा कहना है प्राइस या तो ऊपर जाएगा, जो कि मैनेजर साहब भी कह रहे हैं। प्राइस अगर साइडवेज हो गया तो मैनेजर साहब को प्रॉब्लम हो सकती है बट मुझे प्रॉब्लम नहीं होगी, ठीक। प्राइस अगर नीचे गिर भी गया 650 तक भी आ गया तो भी मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। प्लस 650 से नीचे नीचे गिरते गिरते मैं कहता हूं 400 रुपए का भी share हो जाएगा ना, तब भी जो मेरा लॉस है वो लिमिटेड रहेगा, ठीक। अब बताओ ना मुझे इससे ज्यादा और क्या चाहते हो? मतलब प्राइस ऊपर जाएगा तब भी मैं जीत रहा हूं, मुझे यहाँ पे ऑप्शन सेलिंग अगर मैंने की है तब भी मुझे प्रॉफिट हो रहा है, अगर मेरा साइडवेज हो गया तब भी मुझे प्रॉफिट हो रहा है, नीचे गिर भी गया एक लिमिट तक तब भी मुझे प्रॉफिट हो रहा है, और अगर बिल्कुल बर्बाद भी हो गया तब भी मुझे जो लॉस हो रहा है वो लिमिटेड है, ठीक। ये सारी कंडीशन में मैं ही जीत रहा हूं, सब कंडीशन में मैं ही जीत रहा हूं। मुझे लॉस कब होगा वो मैंने बता दिया आपको, जब प्राइस 400 पे आ जाएगा। एक्चुअल में जब प्राइस नीचे गिरेगा 400 पे आ जाएगा और मुझे दिखाई देगा कि बहुत अच्छी कंपनी है, तो 400 पर जब मैं दोबारा से एंटर करूंगा तो वो मेरे लिए अपॉर्चुनिटी हुई या फिर वो मेरा लॉस होने की जगह हुई, मुझे बस इतनी बात बता दो। मैं तो चाहूंगा ना कि एसबीआई का share 400 पे आ जाए, मैं एंटर कर पाऊं, कॉमन सेंस की बात है। नहीं आता तो भाई मैं यहां से कर करके कमाता रहूंगा। काफी लोग कहेंगे ऑप्शन trading के अंदर तो हमें आता नहीं है, बैंक मैनेजर साहब को खुद नहीं आता होगा, सच है, क्योंकि उनको सिखाया नहीं जाएगा। उनको अगर ये फंडामेंटल कॉन्सेप्ट समझा दिया देन डेफिनेटली वो बैंक मैनेजर ना बन के वो कहेंगे भाई मैं भी share market में काम करना चाहता हूं, क्योंकि समझदार आदमी को समझाने में ना इतना समय लगता है। और ना समझ के लिए पूरी की पूरी क्या कहते हो ज्ञान पेलना चालू कर दो। आज भी बताया जाता है बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, आज भी बताया जाता है कि भाई रेलवे के ऊपर फाटक हो, रेलवे के ऊपर बैठ के नंबर दो नहीं करना है, घर में करना है, ये बातें बताई जाती है ना, वहां पे दीवारों पर लिखी रहती है, दो बच्चे अच्छे वगैरह वगैरह वगैरह। इतनी छोटी छोटी कॉमन सेंस की बातें आज भी हमारे देश में लोगों को सिखानी पड़ रही है गवर्नमेंट को। बट अगर एक समझदार पढ़ा लिखा आदमी भी share market को जुआ काउंट करेगा देन डेफिनेटली कुछ ना कुछ गड़बड़ है। फिर गड़बड़ क्या है? गड़बड़ यह है कि फिर तो सच में ही वो जुआ हो सकता है। बट मुझे यहां से यहां तक की जितनी बातें मैंने समझाई है ना, इसके अंदर कोई भी एक इंसान बोल दे कि share market जुआ है, देन डेफिनेटली मुझे बता दे, मैं खुद बात करना चाहूंगा उससे। हंसी आती है सोचकर कि एक इंसान उस पर्टिकुलर कंपनी में, जो कि एक कंपनी है कहां पर लिस्टेड, निफ्टी के अंदर, एक कंपनी है और ऐसी ऐसी निफ्टी में पचास कंपनी है टोटल। वो एक कंपनी में नौकर बनने के लिए एक साल, दो साल, तीन साल, चार साल तक क्या कर रहा है, प्रिपरेशन तो कर रहा है, कमाल की बात है, बट वो ये नहीं देख रहा कि एक कंपनी में कर रहा हूं मैं और यहां तो ऐसी ऐसी पचास है। सोचने की बात है। और उन पचास कंपनी में जो लोग काम कर रहे हैं, क्या वो पागल है क्या? सोचने की बात आ जाती है। आप अगर उनको जुआरी बोल रहे हो, अगर वो जुआरी है तो वो हर कंपनी में, अब आप एक बात बताओ, आप एसबीआई में काम कर रहे हो तो आप यही चाहोगे ना उस कंपनी का share ऊपर जाए, तो फिर तो आप भी जुआरी हुए। आप एचडीएफसी बैंक में काम कर रहे हो, आपको पता लगा कि भाई मैं share market में लिस्टेड है कंपनी, तो आप भी वही काम कर रहे हो। और कमाल की बात तो वो है कि ये तो चलो बोले ही बोले, ये बंदे तो बोले ही बोले जो बड़ी कंपनी में काम कर रहे हैं, वो बंदे क्या बोले जो जिनकी कंपनी share market में लिस्टेड भी नहीं है और वो फिर भी share market वाले इंसान को कहे कि तुम तो जुआरी हो। भाई मैं बोलना चाहूंगा अभी बेसिकली अगर जुआरी है ना तो हम तो जुआरी अच्छे, मैं तो अपनी गाड़ी के पीछे लिखवा लूंगा जुआरी स्पेकुलेटर, मुझे कोई दिक्कत नहीं है, because I know the reality. मुझे पता है कि रियलिटी क्या है, क्या चल रहा है यहाँ पे। अगर मैं केवल एसबीआई के अंदर काम कर रहा होता, नौकर होता वहां पे, और एक salary X Y Z salary मिलती, तो सोसाइटी मुझे वहां पे एक बहुत अच्छी रिस्पेक्ट के साथ देखती। बट वही सोसाइटी जब मैं उस कंपनी के share में इन्वेस्टमेंट करके पैसा कमाता हूं तो मुझको जुआरी बोलेगी, तो क्या फील होगा? सोचने की बात आती है, बड़ी हंसी मजाक वाली बात आती है कि आप कैसी सोसाइटी के अंदर बातें कर रहे हो जहां पर पैसे को लेकर इतना इंपॉर्टेंस है कि पैसे के लिए लोग क्या-क्या कर रहे हैं। उस कंडीशन में आप यहां पर अगर पैसे से पैसा कमाने की बातें कर रहे हो तो आपको वहां पे जुआरी बोला जाए तो कितना अच्छा वाला फील आएगा। और देखो मैं एक बात बताता हूं, मुझे बिल्कुल फर्क नहीं पड़ता, और जितने भी लोग लाइए 99% वाले लोग जो हैं जो बोलेंगे जुआरी है, और जो 1% वाले लोग हैं ना, वो लोग जानते हैं कि हमें सोसाइटी से कोई खास ऐसा लेना देना नहीं है, क्योंकि घर में पैसा आना चाहिए और घर में पैसा आने का ये तरीका सबसे बेस्ट है। Share market में कोई भी कंपनी ऊपर जाएगी, यही तो एक एम्प्लॉय चाहेगा, तो एम्प्लॉय एक्चुअल में मेरी साइकोलॉजी के साथ ही तो काम कर रहा है भाई। मैं भी चाहता हूं कि ये ऊपर जाए, वो भी चाहता है कि ये ऊपर जाए, तो किस तरीके से हम दोनों जुआरी हुए? बस वहां बात आ जाती है कि उस इंसान को एक एक्स वाई जेड सैलरी मिल जाती है, मुझे सैलरी ना मिलकर मुझे शेयर्स में प्रॉफिट मिल जाते हैं। अब आप डिसाइड कीजिए कि आप जिंदगी भर एक छोटी सी अमाउंट के साथ में सैलरी लेकर खुश होना चाहते हैं, या फिर आप ऐसी चीज में काम करना चाहते हैं जहां पर ऊपर जाएगा तो भी प्रॉफिट आएगा, साइडवेज हो जाएगा तब भी प्रॉफिट आएगा, और नीचे गिर भी गया, बताया ना मैंने, अगर मैनेजर की बात करें एसबीआई की, अगर नीचे गिर गया 800 का share 400 का हो गया तो भाई उसकी नींद उड़ जाएगी कि मेरा क्या होगा। बट मेरे साथ कोई ऐसा नहीं होगा, क्योंकि मुझे पहले से ही पता होगा कि मेरा लॉस कितना है। समझ रहे हो, कमाल की बात है, मैं टेंशन फ्री होकर घूम रहा हूं, मेरा लॉस कितना है मुझे पता है, मेरे जीतने के चांस 66% है मुझे पता है, हारने के चांस 33% है, और हारने पर भी कंडीशन है कि लॉस कितना होगा पहले से प्री डिफाइन है। ऐसा नहीं होगा कि 800 रुपए का share खरीदा था वो 400 का हो गया तो पर share मुझे 400 का नुकसान हो गया। इतनी सारी सेफ्टी होने के बाद भी कमाल की चीज ये आ जाती है कि हमारे इंडिया में बहुत सारे लोग share market को जुए की तरह काउंट करने की कोशिश करते हैं, और ये चीज बड़ा सोच के अजीब लगता है। और ये अजीब इसलिए भी लगता है कि 1% लोग ही इसमें काम करें, गवर्नमेंट भी यही चाहती है, यहां से ज्यादा लोग इधर की तरफ ना खिसके, गवर्नमेंट भी ये चाहती है। और मुझे कोई दिक्कत की बात नहीं है।
अगर इसको जुआ बोल दिया जाता है ना, मुझे कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि मैं क्या करूँगा, मैं अपनी फैमिली को समझाऊँगा, देखो जी ऐसे ऐसे काम होता है, तैयार हुआ आप, कोई दिक्कत, मेरी फैमिली तैयार, जो बोलेगा उसको समझा दूँगा। मैंने कहा देख भाई ऐसे ऐसे काम होता है, कोई दिक्कत, और उसको दिक्कत भी हो मुझे कद्दू फर्क नहीं पड़ने वाला, सोचने की बात आती है। तो मैं तो इतनी बात बोलना चाहूंगा, जो इंसान ये 99% कैटेगरी में काउंट हो रहा है ना भाई, नौकरी की बातें कर रहे हो, मैं एक बात बताना चाहता हूं आपको, आज नौकरी ढूंढना एक आम आदमी के लिए कितना मुश्किल हो रहा है आप खुद समझ जाइए। एक सरकारी नौकरी पाने के लिए पागलों की तरह मेहनत करनी पड़ रही है। आज से 20 साल बाद जब आपके बच्चे होंगे भाई मेरे, मतलब बड़े होंगे और वो एग्जाम देने की कंडीशन में आएंगे, यार वो क्या कहेंगे, पापा तुमसे तो एक सरकारी नौकरी निकली ना, ठीक है, और हमको तुम ज्ञान पेल रहे हो कि सरकारी नौकरी की तैयारी कर लो। खुद सोच के बताना, मुझे मत पूछो इस चीज का। तो एक्चुअल में जो रिस्क लिया जा रहा है, जिसको बोल सकते हो जुआ, वो आप खेल रहे हो या मैं खेल रहा हूं? अगर मैं आज अपनी मेहनत से लाइक अपना पोर्टफोलियो ग्रो कर रहा हूँ, धीमे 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 धीमे, लाइक मैं डिफरेंट डिफरेंट कंपनीज में पैसा लगाने की कोशिश कर रहा हूँ कि यार यहाँ पे भी काम करेंगे, यहाँ पे भी करेंगे। <coughs> आप तो केवल एक ही कंपनी में काम कर रहे हो और वहीं काम करने की बातें कर रहे हो। मैं किसी को बुरा नहीं कहना चाहता, मैं किसी के प्रोफेशन के बारे में नहीं कहना चाहता। मेन चीज आ जाती है साइकोलॉजी। केवल इतनी बात सोचो कि आप जिस रास्ते पे हो अच्छी बात है, आज से 20 साल बाद जब आपके बच्चे उस रास्ते पे दोबारा उतरेंगे, कंपटीशन से फिर से 10वीं 12वीं 11वीं 12वीं सब करेंगे, उस कंडीशन में उस टाइम पर क्या कंपटीशन होगा जब आज आपके साथ में कंपटीशन ऐसा है, तो आप इस चीज को समझ लीजिए। और कमाल की बात है, जिस जगह पे कंपटीशन नहीं है, share market में भी कंपटीशन है ही कहाँ। share market में अगर आप एसबीआई कंपनी के share को खरीदते हो, ठीक, आपने 1000 share खरीदे और मैंने भी खरीदे, तो भाई हम तो एक ही पार्टी के बंदे हुए, हम दोनों क्या कहेंगे, ऊपर जाना चाहिए, जा मालिक ऊपर जा। प्लस जो हमारे बैंक मैनेजर है वो भी क्या कहेंगे, हाँ जी ऊपर जाना चाहिए, ऊपर जा, तो जाना चाहिए। कहाँ है कंपटीशन बताइए? सोचने की बात है। share market ही केवल एक ऐसी जगह है जहां पर कंपटीशन जीरो है। यहां पर जितने ज्यादा लोग आएंगे उतनी ज्यादा यहां पे वॉल्यूम होगी, ज्यादा खरीदार होंगे, ज्यादा बेचने वाले होंगे, तो यहां कंपटीशन जीरो है। इस बात को दिमाग में बिठा लीजिए। और ये बातें ज्यादा लोगों के दिमाग में ना बैठे। अगर इस, इस वीडियो को केवल 100 लोग भी देख रहे हैं ना मेरे भाई, और 100 में से केवल 2 लोग भी इस कॉन्सेप्ट को समझ जाते हैं मैं कहना क्या चाहता हूं, देन डेफिनेटली वीडियो बनाने का सक्सेस हो चुका जो मैं बनाना चाहता था। ठीक है, तो ये चीज आती है। मैं नहीं चाहता 98 लोग जो इसको समझे, ज्यादा दिमाग पे जोर मत डालो, ठीक है, प्रेशर पड़ता है। केवल 2% लोग जो समझ जाएंगे कि मैं कहना क्या चाह रहा हूं। और ये बातें 2% पता है कौन होंगे? ये वो होंगे जिनकी उम्र 40 प्लस हो चुकी होगी, ये वो होंगे जिनके 2 या 3 बच्चे होंगे, ठीक, ये वो होंगे जो गवर्नमेंट की तैयारी कर करके कर करके सताए हुए होंगे और आज प्राइवेट में काम कर रहे होंगे। ये वो होंगे जो कभी ये बोलते होंगे share market जुआ है। ये वो होंगे जिनको पता लग रहा है कि पैसे से पैसा कमाया जा सकता है। ये बात आपको थोड़े दिनों बाद समझ में आएगी। गवर्नमेंट ऐसे ही करती है, प्राइवेट कंपनीज में बड़े-बड़े ऑनर जो होते हैं वो ऐसे ही करते हैं। आपको क्या लगता है कि ऐसा हो नहीं सकता? हो सकता है, बट करने के लिए पूरा इकोसिस्टम डेवलप करना पड़ता है और वो करेगा कौन? आप। सिंपल फंडामेंटल। बट अभी डेवलप करने का सबसे इंपॉर्टेंट रास्ता क्या है? Share market.
<coughs> सॉरी, share market. मैंने बोला ना, एक एम्प्लॉय सुबह जाता है नौ बजे और शाम को पाँच बजे आता है, वो अपने आप को बहुत ज़्यादा कह सकते हो कि मैं मेहनत कर रहा हूँ, अच्छी बात है भाई मेरे, आपने हज़ार रुपये कमाए, बहुत अच्छी बात है। बट एक बात बताइए, अगर आपके पैसे ने हज़ार रुपये कमाए, ठीक, दोनों ने सेम अमाउंट कमाई ना, लाइक आपकी जो कह सकते हो money वैल्यू है वो तो दोनों की सेम है ना, बट अगर बात करें टाइम वैल्यू, तो आपने अपना टाइम दिया, बट यहाँ पर मैंने अपना कोई टाइम नहीं दिया। मैं सुबह से खाली घूम रहा हूँ, बट मेरे पैसे ने हज़ार रुपए की ग्रोथ की है। <coughs> तो यहाँ पे बात खत्म हो जाती है। <coughs> माफी चाहूंगा दोस्तों तबीयत खराब होने के कारण। तो I wish क्या कहना चाहता था मैं क्लियर हो गया होगा कि आप अपने टाइम को बेचने की कोशिश करना चाहते हो, नॉर्मल लाइफ में कर सकते हो, बट अगर आप पैसे कमाने के बाद में अपने पैसे से पैसे कमाने की बातें करना चाहते हो, then definitely आपको ये रास्ता चूज करना ही करना पड़ेगा, इसको रोका नहीं जा सकता। ठीक है, सो I wish यहाँ तक की बातें क्लियर हो गई होगी। मिलते हैं नेक्स्ट इंपॉर्टेंट वीडियो के अंदर दोस्तों।